Sandeshkhali मामले पर mamata banerjee सरकार को बड़ा झटका लगा है। कोलकाता High Court ने TMC नेता Shahjahan Sheikh और केस दोनों को आज ही CBI को सौंपने का आदेश दिया। Sandeshkhali में प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारियों पर 5 जनवरी को हमला हुआ था। केंद्रीय एजेंसी अब निलंबित TMC नेता शेख शाहजहां को जल्द ही हिरासत में ले सकती है। शेख को पिछले हफ्ते उत्तर 24 परगना जिले के मीना खान में एक घर से गिरफ्तार किया गया था। चीफ जस्टिस टी एस शिवज्ञानम की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने निर्देश दिया कि मंगलवार शाम साढ़े चार बजे तक उसके आदेशों का पालन हो। मालूम हो कि ED और पश्चिम बंगाल सरकार दोनों ने एकल पीठ के उस आदेश को चुनौती दी और इसे लेकर अलग-अलग अपील दायर की थी, जिसमें हमले की जांच को लेकर CBI और राज्य पुलिस की संयुक्त विशेष जांच टीम एसआईटी के गठन का आदेश दिया गया था। ED की मांग थी कि जांच केवल CBI को ही भेजी जाए, वहीं राज्य सरकार ने जांच केवल राज्य पुलिस को देने की मांग रखी थी। चीफ जस्टिस शिवज्ञानम की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने इस मामले पर सोमवार को भी सुनवाई की थी। इस दौरान ED, राज्य सरकार और CBI की दलीलें सुनने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया गया था। पीठ में जस्टिस हिरणमय भट्टाचार्य भी शामिल थे। खंडपीठ ने शेख को Sandeshkhali में यौन अत्याचार और आदिवासी लोगों की भूमि हड़पने के आरोप पर स्वतः संज्ञान लेते हुए पक्षकार बनाने की इजाजत दी, जिसकी सुनवाई ये खुद कर रही है। शेख के वकील ने स्वतः संज्ञान प्रस्ताव में सुनवाई की प्रार्थना की थी, जिस पर अदालत ने बुधवार को सुनवाई करने का निर्देश दिया है। Sandeshkhali में TMC नेता की यहां छापेमारी के दौरान लगभग हजार लोगों की उग्र भीड़ ने ED अधिकारियों पर हमला किया था। इस हमले के बाद शेख को गिरफ्तार किया गया। उन्होंने कहा कि शेख की गिरफ्तारी के बाद राज्य सरकार ने मामले की जांच बशीरहाट पुलिस से लेकर अपराध जांच के विभाग को सौंप दी। राजू ने दावा किया कि ऐसा शेख को CBI हिरासत से बचाने के लिए किया गया था, भले ही जांच CBI को क्यों ना हस्तांतरित कर दी जाए, क्योंकि किसी आरोपी की अधिकतम पुलिस हिरासत अवधि 14 दिन होती है। ED को राज्य पुलिस से जुड़ी संयुक्त जांच पर भरोसा नहीं है, क्योंकि शेख सत्तारूढ़ दल का एक प्रमुख नेता है और प्रभावशाली व्यक्ति है। ऐसे में शेख शाहजहां की कस्टडी CBI को सौंपे जाने के बाद mamata banerjee की सरकार के लिए सबसे बड़ा झटका है। ऐसे में mamata banerjee के कई ऐसे खुलासे शेख शाह CBI के सामने कर सकते हैं।